zohra sehgal bollywood की सबसे लोकप्रिय दादियों में से एक थी। उनतीस सितंबर को zohra sehgal को गूगल ने भी एक बेहद शानदार डोडल समर्पित किया था। zohra sehgal पहली ऐसी इंडियन एक्ट्रेस थी जिन्होंने इंटरनेशनल लेवल पर पहचान बनाई थी। सन 1946 में कैन्स फिल्म फेस्टिवल में zohra sehgal की फिल्म नीचा नगर प्रीमियर्ड हुई थी। zohra sehgal की इस फिल्म ने कैन्स का सबसे बड़ा अवार्ड जिसे पैल्म डी और कहा जाता है वो जीता था। रामपुर के नवाबी खानदान से ताल्लुक रखने वाली zohra sehgal का जन्म रामपुर में ही सन 1912 में हुआ था। इनका पूरा नाम था साहिबजादी जोहरा मुमताजुल्लाह खान बेगम। जोहरा अपने माता-पिता की तीसरी संतान थी। इनका परिवार रामपुर के रोहिल्ला पठान फैमिली का हिस्सा था। इनका बचपन उत्तराखंड के चक्रता में गुजरा था। जोहरा ने अपना बचपन पेड़ों पर उछलने कूदने में और मस्ती करने में बिताया, फल तोड़कर खाने में बिताया और शरारत करते हुए भी गुजारा। जब जर्मनी पहुंची zohra sehgal, बचपन में जोहरा की मां की मौत हो गई थी। इनकी मां की ख्वाहिश थी कि ये लाहौर में जाकर खूब पढ़ाई करे। अपनी मरी मां की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए zohra sehgal ने क्वीन मैरी कॉलेज लाहौर में दाखिला भी ले लिया। zohra sehgal को डांस का काफ़ी शौक था, लेकिन इनके कॉलेज में उस ज़माने में काफ़ी पर्दा होता था। जोहरा के एक मामा स्कॉटलैंड के एडिनबर्ग शहर में रहा करती थे। वो अक्सर अपने मामा और उनके परिवार से चिट्ठियों के जरिए बातचीत किया करती थी। जोहरा ने अपनी डांस सीखने की ख्वाहिश के बारे में उन्हें बताया। ऐसे पहुंची लाहौर से जर्मनी। उन्होंने जोहरा की डांस सीखने की ख्वाहिश का लिहाज रखते हुए किसी तरह जर्मनी के सैक्सोनी राज्य की राजधानी ड्रेसडन में मौजूद मैरी विंगमैन्स बैलेट स्कूल में जोहरा का एडमिशन करवा दिया। वहां ये ब्रिटिश एक्टर की देखरेख में रहने वाली थी और उनके मामा ने ही ये इंतजाम किया था। लाहौर से जर्मनी तक पहुंचने की जोहरा की कहानी भी बड़ी ही दिलचस्प है। जोहरा के मामा उन्हें लेकर कार से ही लाहौर से ईरान पहुंचे, फिर वहां से फिलिस्तीन पहुंचे और फिलिस्तीन से ये लोग अपनी कार लेकर निकले सीरिया की राजधानी दिमश्क। वहां पर जोहरा का ममेरा भाई इन्हें मिला, फिर उसे लेकर ये लोग उसी कार से मिस्र के अलेक्जेंड्रिया शहर पहुंचे और फिर वहां से एक जहाज के द्वारा ये यूरोप पहुंचे। ऐसा करने वाली पहली भारतीय महिला थी जोहरा। जर्मनी के ड्रेसडन शहर में मैरी विंग्समैन बैलेट स्कूल में दाखिला लेने वाली Zohra Sehgal first Indian women है। जोहरा ने तीन साल तक इस कॉलेज से डांस सीखा। जर्मनी में एक दिन जोहरा को एक नृत्य नाटिका देखने का मौका मिला। बस यहीं से जोहरा की जिंदगी बदल गई। इस नृत्य नाटिका में उनकी मुलाकात हुई उदय शंकर से, जो कि उस दौर के एक बेहद मशहूर भारतीय नृतक थे।
विदेशी धरती पर एक बेहद खूबसूरत भारतीय लड़की को डांस में दिलचस्पी लेते देखकर उदय शंकर बेहद हैरान और खुश हुए। उदय शंकर ने जोहरा से वादा किया कि वो भारत लौटते ही उनके लिए वतन में ही काम का इंतजाम करेंगे। उदय शंकर संग किया वर्ल्ड टूर। साल 1935 में उदय शंकर ने जोहरा को जापान बुला लिया। यहीं पर जोहरा ने उदय शंकर के डांस ग्रुप को ज्वाइन कर लिया। इसके बाद उदय शंकर के साथ जोहरा ने मिस्र, यूरोप और अमेरिका सहित दुनिया के एक बड़े हिस्से का टूर किया। इस टूर के खत्म होने के बाद जोहरा उदय शंकर के साथ अल्मोड़ा आ गई और उनके डांस स्कूल में डांस टीचर के तौर पर काम करने लगी। इसी दौरान जोहरा की मुलाकात हुई कामेश्वर सहगल से। कामेश्वर सहगल एक वैज्ञानिक थे और उन्हें पेंटिंग और भारतीय नृत्य कला काफी पसंद थी। दोनों करीब आए और एक दूसरे को मोहब्बत करने लगे। कुछ ही महीनों बाद दोनों ने शादी कर ली। जब दंगे जैसे हालात बन गए, कामेश्वर सहगल से मैरिज करने के बाद ये बन गई zohra sehgal. हालांकि कामेश्वर सहगल से जोहरा की शादी करना उस दौर के मुस्लिम कट्टरपंथियों को बिल्कुल भी रास नहीं आया था। वहीं कुछ कट्टरपंथी हिंदू समुदाय भी इस शादी का विरोध कर रहे थे। हालात इतने बुरे हुए कि शहर में दंगे जैसा माहौल हो गया। हालांकि कुछ समय बाद लोग मान गए और समाज ने इन दोनों को स्वीकार कर लिया। शादी के एक साल बाद ही इनकी एक बेटी हुई थी, जिसका नाम इन्होंने रखा किरण सहगल। दोनों की जिंदगी आराम से चल रही थी। इसी दौरान अंग्रेजों ने भारत को दो टुकड़ों में बांटकर आजाद करने की तैयारी शुरू कर दी। उस दौर में देश बेहद मुश्किल हालातों से गुजर रहा था। हर तरफ हिंदू मुस्लिम समुदायों में आग लगी हुई थी। आज़ादी मिलने से पहले ही देश दंगों की आग में झुलसने लगा था। दंगों की ये आग zohra sehgal के घर तक भी पहुंच गई। zohra sehgal उन दिनों अपने हस्बैंड कामेश्वर सहगल और एक साल की बेटी किरण सहगल के साथ लाहौर में रहती थी। वहां इन्होंने जोरेश डांस इंस्टीट्यूट के नाम से अपना एक डांस स्कूल भी खोल लिया था। जल्दी ही जोहरा और इनके पति को एहसास हो गया कि लाहौर में डांस इंस्टीट्यूट चलाना तो दूर, जिंदा रहना भी बेहद मुश्किल है। दोनों ही अपनी बेटी किरण को लेकर बंबई भाग आए। zohra sehgal की एक सिस्टर उजरा भट्ट यहाँ पृथ्वी थिएटर में अभिनेत्री थी और काफी मशहूर भी थी। जब पृथ्वी थिएटर से जुड़ी zohra sehgal, बहन की मदद से जोहरा ने सन 1945 में पृथ्वी थिएटर ज्वाइन कर लिया। उस दौर में जोहरा को 400 रुपये महीना तनख्वाह मिलती थी, जो कि एक बड़ी रकम होती थी। zohra sehgal इप्टा की भी एक सक्रिय सदस्य रही हैं। ख्वाजा अहमद अब्बास के डायरेक्शन में इप्टा ने अपनी पहली फिल्म बनाई थी। इस फिल्म का नाम था धरती के लाल। zohra sehgal ने भी इस फिल्म में बतौर हीरोइन काम किया था। इप्टा में काम करने के दौरान उस दौर के मशहूर डायरेक्टर चेतन आनंद ने इन्हें नीचा नगर में लिया था।
कपूर खानदान की चार पीढ़ियों संग किया काम। zohra sehgal फिल्मों में कोरियोग्राफी भी किया करती थी। राज कपूर की सुपरहिट फिल्म आवारा के बेहद मशहूर स्वप्न गीत की कोरियोग्राफी zohra sehgal ने ही की थी। राज कपूर के बाद जोहरा ने कुछ फिल्मों में उनके बेटे ऋषि कपूर के साथ भी काम किया। zohra sehgal ने ऋषि कपूर के बेटे रणबीर कपूर के साथ भी उनकी फर्स्ट फिल्म सावरिया में काम किया था। जोहरा अपनी उम्दा अदायगी से लोगों के चेहरों पर मुस्कान ले ही आती थी। इस तरह कपूर की फोर जनरेशन के साथ काम करने वाली zohra sehgal इकलौती अभिनेत्री रही। 102 साल तक जी जिंदगी। साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत सरकार ने zohra sehgal को पद्मश्री सम्मान से नवाजा। उसके बाद 2001 में जोहरा को कालिदास सम्मान, 2004 में संगीत नाटक अकादमी सम्मान से सम्मानित किया गया। संगीत नाटक अकादमी ने जोहरा को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से भी सम्मानित किया और अपनी फेलोशिप भी दी। साल 2010 में zohra sehgal को पद्म विभूषण सम्मान भी दिया गया। 10 जुलाई 2010 को 102 साल की उम्र में zohra sehgal को दिल का दौरा पड़ा। इसी के साथ दुनिया को अलविदा कहकर जोहरा हमेशा हमेशा के लिए अनंत की यात्रा पर निकल गई। तो दोस्तों, अभी के लिए तो बस इतना ही। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और zohra sehgal के बारे में बहुत सी महत्वपूर्ण जानकारी सुनने को मिली होगी। ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।